हेलो फ्रेंड्स, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल Ghar Ki Rasoi में। आज मैं बनाऊंगी Veggie roll. ये बहुत ही Healthy recipe है और बहुत स्वादिष्ट भी है। इसे मैंने Suji और बहुत सारी vegetables के साथ बनाया है, तो पोषण और स्वाद दोनों एक साथ इस recipe में आपको मिलेगा। इसके लिए मैंने 1/2 कप बारीक Suji ली है और 1/2 कप दही लिया है। अगर बारीक Suji ना हो तो आप मिक्सर में पीस के इसे बारीक कर सकते हैं। एक बाउल में मैंने Suji डाल दी है और दही भी मिला दिया है। दोनों अच्छे से मिला लेंगे। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और अच्छे से मिलाते हुए इसे आधे घंटे के लिए कवर करके रख देंगे। आधे घंटे बाद देखेंगे Suji अच्छे से फूल चुकी है। इसमें थोड़ा पानी मिलाएंगे और अच्छे से मिलाते हुए देखेंगे Suji का मिश्रण फिर से गाढ़ा है। इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड कर देंगे। देखिए इस तरह से हमें चाहिए Suji का मिश्रण। हम इसे 10 मिनट के लिए फिर से कवर करके रख देंगे। अब मैंने कुछ सब्जियां ली है, जैसे गाजर, Paneer, Shimla Mirch, Hara dhaniya, Beans लिए हैं, उबला आलू लिया है, स्वाद अनुसार नमक लिया है और लाल मिर्च पाउडर लिया है। एक प्लेट पे हम थोड़ा सा ऑयल डाल के प्लेट को अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। इसमें हम Suji का मिश्रण डालेंगे। सबसे पहले Suji के मिश्रण में हम थोड़ा Hara dhaniya डालेंगे। इसे अच्छे से मिला लेंगे और इस Suji के मिश्रण को हम प्लेट में फैला देंगे और इसे हम स्टीम करने के लिए रख देंगे। 10 मिनट के लिए हम तेज़ आंच पे स्टीम करेंगे और 10 मिनट बाद धीमी आंच पे इसे स्टीम करेंगे। इसे अच्छे से फैला देंगे मिश्रण को। अब हमने कढ़ाई में पानी रख दिया था। अब इस प्लेट को उसके ऊपर रख देंगे और इसे तेज़ आंच पे 10 मिनट के लिए स्टीम कर लेंगे और 10 मिनट धीमी आंच पे स्टीम करेंगे। एक पैन में मैंने ऑयल डाल दिया है। इसमें आधा चम्मच जीरा डाला है और आधा छोटा चम्मच सौंफ डाल देंगे। ये हम वेज मसाला तैयार कर रहे हैं फ्रेंड। अब इसमें कुछ सब्जियां मिला देंगे, जैसे गाजर। बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, एक एक मिनट तक पकाते हुए इन सब्जियों को मिलाते जाएंगे। अब हमने Shimla Mirch डाल दी है, थोड़े Beans डाल देंगे इसमें, अच्छे से मिला लेंगे। अब इसमें उबला आलू डाल देंगे। अब थोड़ा सा Paneer डाल देंगे और थोड़ा Paneer हम सजाने के लिए रख देंगे। इसे अच्छे से मिला लेंगे। अब हम स्वादानुसार लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे, नमक डाल देंगे स्वादानुसार। इसे अच्छे से मिला लेंगे।
अब हम इसमें सफ़ेद तिल डालेंगे, इससे इसका स्वाद बढ़ जाता है। अब इसमें कसूरी मेथी डालेंगे हाथों में क्रश कर कर, इसे अच्छे से मिला लेंगे। अब थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर डालेंगे, इसे भी अच्छे से मिला लेंगे। अब थोड़ा सा Hara dhaniya डालेंगे। इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मैश कर लेंगे। अब लास्ट में थोड़ा सा Amachur powder डालेंगे और गैस बंद कर देंगे। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। हमारा वेज मसाला बनके तैयार है फ्रेंड, ये देखिए इस तरह से। अब हम Suji के गोल को देखेंगे, ये पक चुका है तो इसे अच्छे से ठंडा कर लेंगे। Suji का मिश्रण अच्छे से ठंडा हो चुका है, हमारा वेज मसाला भी तैयार है और गार्निशिंग के लिए तिल, पनीर और Hara dhaniya भी तैयार है। अब हम Suji की परत पे वेज मसाला अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। इसे, इसे अच्छे से दबाते हुए फैलाना है फ्रेंड, अच्छे से दबा लेना है ताकि ये मिश्रण रोल करते हुए निकले नहीं। देखिए हथेलियों से हम अच्छे से इसे दबा देंगे। अब इसे खांडवी की तरह कट करना है धीरे-धीरे, जैसे बर्फ़ी वगैरह काटते उसी तरह से हमें इसे कट करना है। देखिए इस तरह से आसानी से ये रोल हो जाएगा। अब इसे अंदर की तरफ मोड़ते हुए हमें रोल करते हुए इसे उठाना है। देखिए इस तरह से गोल घुमाते हुए अंदर की तरफ इसे रोल करना है। हमारा Veggie roll तैयार है। इसी तरह से हम दूसरा रोल भी तैयार कर लेंगे। अंदर की तरफ मोड़ते हुए इसे गोल रोल करते हुए उठा लेंगे। देखिए दूसरा रोल भी तैयार है। इस तरह से सारे रोल हम तैयार कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से। तो फ्रेंड्स हमारे ये सारे वेज रोल तैयार है। अब हम इसमें थोड़ा सा पनीर डाल देंगे ऊपर से सजाने के लिए। अब थोड़ा सा सफ़ेद तिल डालेंगे ऊपर से और थोड़ा Hara dhaniya डाल देंगे ऊपर से। तो फ्रेंड्स हमारे Healthy Veggie Roll तैयार है। आपको मेरी ये recipe कैसे लगी कमेंट करके आप मुझे ज़रूर बताएं। वीडियो अगर पसंद आए तो ज़रूर लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।